हेलो गाइस वेल्कम टू किर्किट अन्मोल दोस्तों कल का मैच चैन्नी सुपर किंग्स दिली कैपिटल से भी क्या मैश था है इतना इंट्रेस्टिंग मैश कि जब तक मैश खतम नहीं सभी से पता नहीं चल रहा मैश में कई साहे टर्निंग पूंट है जिसकी वज़े से चैन सब्सक्राइब कर लो और वीडियो को लाइक कर सकते हैं एक बड़ी है रिपल पटेल को लाना एक अच्छा प्रफशन है क्योंकि मारकस टोनी सब्सक्राइब नहीं है इंजरी कर चलते तो रिपल पटेल को लाना एक बैस्ट आप संता यूँक्ट स्थीवन स्मीट भी सही है अच्छे बल्ले पाज है लेकिन वह पांच चैन नमर पर नहीं खेल सकते उनको तीन चान नमर पर खिलाना बढ़ी आएक सही उपसरन है क्योंकि सुर्फशन ना भी तिने फोम में नहीं चल लव रन बना पारे और रोबी नो तपा बगए एक एक्स्पिरिंस खिलाड़ी उनों आई-पेल बहुत बना बनाए तो रोबी नो तपा को लाने अब देखते हैं कल तो इसना कुछ कास नह फुली नेक्स मैच में को सहिशा करेंगे चली अब बात करते हैं मैच पर चैन्ने की टिम पहले बल्ले बाज़े करने उतरी और नों ने बीस ओवर में 136 बना दिया पांच विकिट खोकर इसमें सबस्याद रन बनाए थे अंबदी राय डून उन्होंने बनाए थे पच्प सब्सक्राइब और फैब डू प्लेसे उनको अच्छी चुरुआ दे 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 दोनों में से कोई एक तो बड़ा बसको बनाता ही था लेकिन अभी क्या हो कल दोनों जल्दी आउट हो गए तो उस वजह से चैन्ने इते पूरी गिर गई बीस में कोई बल्ले बाज जैनी कोई स सफल की गई ओपनिंग करवाई वन डाउन खलाया गया टू डान खलाया गया चान नंबर पांस नंबर सब्सक्राइब लेगिन उन्होंने रन सब जगह बनाए ना दौनी के बल्ले सब्सक्राइब निकले तो दिरे-दिरे करके सीच के लास्ट में 136 नंबरा दिये थे पां थोड़ा क्या कर्मक भाई वह तो वैसी हेलते हैं जब तक पिछ पर प्रित्वी सों बाई रन तो बनते रहेंगे उनका फाइदा यही तोधा टिम में कि वह अच्छी श्रुआ दे सकते हैं बहुत अच्छी रन बना सकते हैं जल्दी लेकिन क्या होगा जल्दी विकट भी प्रित्वी शौका फिर उसके बाद से पारी थोड़ी दीमी हो गई थी जल्दी आउट हो गए थे बल्ले बाजी कर रहे थे एक हैंट से खर्दवनों पारी को समाले रखेते हैं लेकिन तीन तीन बार मौके में लिए उन्होंने फिर भी उनको बड़े सौट के लिए जाना अब एक करेगे अमा कब तक खेर मनाई लेकिन फिर लास्टम आउट यहों गया गल्लेवाजी करना उते फिर रिपल पड़े रिपल ने वह रन बनाए उन्होंने अठार रन मनाए मैच के कोड़ने के लिए नहीं जाते शिल से लेकिन फिर वह जल्दी आउट हो गए ते ले वहाँ पर जल्दी आया थे अगर वह जल्दी आउट हो जाते तो लास्ट में फिनिस कौन करता और राइट लेफ कॉमिनेशन रखा वह भी सही था बट एक नुकसान यह भी है कि विश्वास कम हो जाता ऐसे कि वह तू ऐसा मैस में फिनिस नहीं कर सकता तू जाग नहीं कर सकत लगती है और टॉप ऑफ टेवल पर चले जाते हैं दूस्तों कल कि मैसके बाद तोड़ सी दिक्कत हैं खड़ी हो गई है अब चैने सुपर किंग्स के लिए लिए नंबर एक पर पहुंच कि दिल्ली की टीम और नंबर दो पर है भी चैने सुपर किंग्स की टीम अगर चैन पहुंच सकते हैं लेकिन उनका रन रेत अभी माइनस में और दिल्ली और चैन्ने की टीम डौन का रन रेत अभी प्लस में तुम कह सकते हैं में नम्हार 1 नंबर 2 क्वालिफायर मिल गए लेकिन चौतर प्वालिफायर भाई कौन होगा इसका भी सबस्क्राइब पता नहीं क्योंकि इस मैच में अगर जो टीम आ रहते हैं वह टीम पूरी तरह से इस लीख से बाफ हो सकती है दोस्तों अगर वीडियो चलिए तो प्लीज लाइक करो और कमेंट करो और दोस्तों कि आप हमारे चैनल पर नहीं प्लीज चैनल कर सब्स्क्राइब कर लो दोस्तों बाई म ते नेस्ट वीडियो में